गाइस व्हाट्सअप। तो आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाला, आपने देखा होगा कि बिटकॉइन के प्राइस में एक बहुत बड़ा डंप देखने मिला है। आज से एग्जैक्ट तीन दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पे मैंने आपको बोला था कि बिटकॉइन के प्राइस में आपको एक और अपॉर्चुनिटी यहाँ पे देखने मिल सकती है और ये जो अपॉर्चुनिटी यहाँ पे आपको मिलेगी वो फाइनल अपॉर्चुनिटी होगी, वो लास्ट अपॉर्चुनिटी होगी, वो एक यहाँ पे बिटकॉइन के प्राइस में लास्ट डंप होगा। तो वो हमने आज के दिन देखा है, वो मैं आपको यहाँ पे दिखा दूंगा। लेकिन यहाँ पे पहले से हमने बात की थी कि एक अपॉर्चुनिटी यहाँ पे फ्यूचर में आने वाली है जो आज के दिन हमने वो देखी है, राइट। तो यहाँ पे कुछ चीज़ों के बारे में डिस्कस करूंगा। साथ में bitcoin fear and greed index is in extreme fear, 15 पे आ चुका है। 15 का मतलब क्या है? एक्सट्रीम फियर। लोग बहुत ज्यादा डरे हुए हैं। जब सारे लोग डर जाते हैं ना, उस टाइम पे आपको ग्रीडी बनना होता है। आपको वॉरेन बफे का वो कोट याद होगा कि जब सारे लोग डर जाए, जब सारे लोग सेल कर रहे होते हैं, उस टाइम पे आपको बाई करना है। तभी आप यहाँ पे किसी भी मार्केट, चाहे वो स्टॉक मार्केट हो, cryptocurrency मार्केट हो, उस मार्केट से तभी आप एक अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो, राइट। उससे उल्टा, जब सारे लोग लालची हो, जब सारे लोगों को ये लगता हो कि मार्केट यहाँ से बुलिश है, मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा, उस टाइम पे आपको सेल करना है। जब सारे लोगों को ये लगता हो कि मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा, सारे लोग डरे हुए हो, उस टाइम पे आपको बाई करना है। आज के वीडियो में कुछ डिस्कशन करूंगा, यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस बिटकॉइन का देखेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। और यहाँ पे तीन दिन पहले मैंने जो बात की थी उसके बारे में भी यहाँ पे डिस्कशन करूंगा। तो हर रोज मैं यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ, नॉलेज शेयर करता हूँ, अगर आपको पसंद आती है डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिए, नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। Hey guys, I am Keyur, you are watching Crypto King YouTube channel. चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आई होप यहाँ पे आप मेरा जो स्क्रीन है क्लियरली देख पा रहे हो। करंटली बिटकॉइन का प्राइस चल रहा है अराउंड फोर्टी थ्री थाउजेंड डॉलर्स। अब एक चीज मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहता हूँ, आज से एग्जैक्टली तीन दिन पहले मैं वो आपको वीडियो भी यहाँ पे प्ले करके दिखा देता हूँ, राइट। एग्जैक्टली जब यहाँ पे बॉटम में ये वाले ये सारे एरिया सेम ही थे ना, अगर आपने यहाँ पे लिया होगा या फिर यहाँ पे लिया होगा या फिर यहाँ पे लिया होगा, वापस इसके बाद भी थोड़ा सा यहाँ से शायद पॉसिबल हो सकता है कि यहाँ से एक पंप देखने मिले, वापस उसके बाद यहाँ पे एक थोड़ा सा डंप देखने मिले, राइट, लाइक दिस, ऐसा वाला कुछ, राइट। एक और अपॉर्चुनिटी यहां पे मिल सकती है। तो दोस्तों आपने इस वीडियो में देखा होगा एग्जैक्टली तीन दिन पहले मैंने आपको बोला था कि एक अपॉर्चुनिटी यहां पे देखने मिलेगी। डंप से पहले मैंने आपको यहां पे बता दिया था कि बिटकॉइन के प्राइस में एक डंप आएगा, राइट। तो ये सारी चीजें आपको वीडियो के थ्रू तो मिलती है, लेकिन हमारा टेलीग्राम चैनल भी है Crypto King Keyur, यहाँ पे काफी सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको देखने मिल जाती है, राइट। आज के दिन ही मैंने यहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट्स प्लस मोटिवेशन यहाँ पे आज के दिन मैंने शेयर किया था। देखिए अभी 15 पे है फियर एंड ग्रीड इंडेक्स, 15 का मतलब एक्सट्रीम फियर, सब लोग यहाँ पे बहुत ज्यादा डरे हुए हैं। जब सब लोग डर जाए उस टाइम पे आपको यहाँ पे बुलिश बनना है, उस टाइम पे आपको यहाँ पे ग्रीडी बनना है और आपको यहाँ पे एंट्री लेनी है। साथ में आप देख सकते हो अगर होल्ड कर रहे हो अमाउंट नहीं है तो आपको होल्ड करना है, राइट। बिल्कुल भी पैनिक सेल नहीं करना। अब आप यहाँ पे देख सकते हो, साथ में यहाँ पे वॉरेन बफे, वॉरेन बफे आपको पता होगा बहुत बड़े बिजनेसमैन, यहाँ पे उन्होंने भी बोला है be fearful when others are greedy. जब सारे लोग लालची हो तब आपको डर रखना है। And be greedy when others are fearful, जब सारे लोग डरे हुए हो आपको यहाँ पे लालची बनना है। ये वॉरेन बफे, मैं खुद नहीं बोल रहा हूँ, वॉरेन बफे बोल रहे हैं, उनकी बात आप यहाँ पे मान सकते हो, राइट। साथ में हम लोग यहाँ पे अगर बिटकॉइन का चार्ट भी देखते हैं, बिटकॉइन का चार्ट यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, राइट। इस, इस फ्रैक्टल के बारे में हम, हमने यहाँ पे बात की थी, this was the fractal we were talking about. तो मैंने आपको बोला था कि यहाँ पे आप लिया, अगर आपने लिया होगा, या फिर यहाँ पे लिया होगा, या फिर यहाँ पे लिया होगा, all the three opportunities were the best opportunities, right. आप देख सकते हो यहाँ पे क्या हुआ था, एक यहाँ पे बहुत बड़ा डंप आया, यहाँ पे एक विक बनी, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक बहुत बड़ा डंप आया, यहाँ पे एक विक बनी, और वो जो विक यहाँ पे बनी, विक का लोवेस्ट पॉइंट कहाँ पे था, it was around forty two thousand dollars. अब यहाँ पे आप देखो इस एरिया में जब यहाँ पे विक बनी थी तो विक का लोअर लेवल कहाँ पे था, it was around thirty thousand dollars. Thirty thousand dollars तक वापस यहाँ पे इस एरिया पे आपको बिटकॉइन का प्राइस देखने मिला था। तो सेम चीज मैंने आपको बताई थी क्या, कि यहाँ पे एक विक बनी थी, कहां तक, फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स तक। तो वापस बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पे आपको फोर्टी टू थाउजेंड डॉलर्स तक देखने मिल सकता है। और वही चीज, this is a very good opportunity. जब भी यहाँ पे आगे आप देख सकते हो इस फ्रैक्टल में एक विक देखने मिली, उसके बाद यहाँ पे कैंडल की बॉडी भी वहां तक गई है, तो यहाँ पे विक फोर्टी टू थाउजेंड तक गई, तो कैंडल बॉडी भी वापस फोर्टी टू थाउजेंड तक गई। लेकिन उसके बाद क्या देखने मिला, इस टाइम पे भी जब आप इस ये फ्रैक्टल देख रहे हो ना, इस फ्रैक्टल में भी मार्केट बहुत ज़्यादा पैनिक में थी, लोगों को लग रहा था कि अब यहाँ से और नीचे जाएगा। जब थर्टी थाउजेंड पे था सब लोगों को लग रहा था कि और नीचे जाएगा, लेकिन हमारी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, हमारी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए डॉलर कॉस्ट एवरेज की स्ट्रेटेजी। आपको यहाँ पे जब डंप आते हैं थोड़ा सा बाई करो, डंप आते हैं थोड़ा सा बाई, इसीलिए मैं बोलता हूँ thirty percent, forty percent, thirty percent, इस हिसाब से यहाँ पे आपको बाइंग करनी है। साथ में यहाँ पे आपको एक और चीज दिखाना चाहता हूँ, आई होप ये समझ में आ रहा होगा, बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, बिकॉज पहले भी हमने ये चीज देखी है कि यहाँ पे एक विक बनती है, उसके बाद कैंडल की बॉडी वहां तक जाती है। वही चीज आपने देखी है, विक बनी, कैंडल की बॉडी वहां तक गई है। तो मैं यहाँ पे आपको एक और सिमिलरिटी देखने मिल रही है, क्या है यहाँ पे आप देख सकते हो, थोड़ा सा लाइन आरएसआई अगर आप कंसीडर करते हो तो जब यहाँ पे एक विक बनी, बहुत बड़ा डंप आया, उसके बाद आप देखो आरएसआई की वैल्यू यहाँ पे उसका जो लोअर पॉइंट्स है वो हायर, मतलब यहाँ पे हायर लो फॉर्म हो रहे थे, राइट। अब यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे एक विक बनी, उसके बाद क्या हो रहा है, उसके बाद यहाँ पे आपने हायर लो, यहाँ पे आप देख सकते हो हायर लो, उसके बाद ये थोड़ा सा यहाँ पे टूट गया। ये टूटने के बाद क्या हुआ, यहाँ पे थोड़ा सा इसने एक महीने तक साइडवेज मूवमेंट किया, But after that we were able to see a very huge pump, right. तो यहाँ पे आप देख सकते हो विक जहाँ तक बनी वहीं तक, वहाँ से थोड़ा सा नीचे प्राइस गया, उसके बाद यहाँ पे आपको एक अच्छा खासा पंप देखने मिला, राइट। तो जो लोग यहाँ पे ये सोच रहे हैं कि अब तो सब कुछ खत्म, अब तो क्रिप्टो मार्केट गया, डूब गया, बेयर मार्केट स्टार्ट हो गई। बेयर मार्केट कब स्टार्ट हो-, होती है वो भी मैं आपको बताता हूँ। बेयर मार्केट तभी स्टार्ट होती है जब आप प्राइस में लोअर हाइस देखते हो। अब लोअर हाइस का मतलब क्या है, थोड़ा सा मार्क करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे एक हाई फॉर्म हुआ, उससे ऊपर दूसरा हाई फॉर्म हुआ, उससे ऊपर तीसरा हाई फॉर्म हुआ। अब हायर लोस आपको देखने मिलते हैं। आप देखिए यहाँ पे एक लो फॉर्म हुआ, उससे ऊपर एक लो फॉर्म हुआ। तो अब ये वाला जो लो फॉर्म हुआ है उसकी वैल्यू, मतलब ये वाला जो एरिया है वो कहाँ तक गया था वो मैं अगर आपको दिखा दूं तो it went till forty thousand dollars, right. तो अब यहाँ पे ये जो वैल्यू है करंटली अभी इसका जो प्राइस चल रहा है it is around forty three thousand dollars. जब तक ये फोर्टी थाउजेंड डॉलर्स के नीचे नहीं चला जाता तब तक हम कभी नहीं बोलेंगे कि we are in a bear market, we are still in a bull market until and unless यहाँ पे इसका जो लो है ये फोर्टी थाउजेंड डॉलर्स के नीचे ब्रेक करता है, राइट। अभी फोर्टी थाउजेंड डॉलर्स के नीचे ब्रेक नहीं किया है, it is still at forty two thousand dollars. I hope आपको समझ में आया होगा, कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे crypto fear and greed index भी अगर आप देखते हो it is in extreme fear, और जब भी एक्सट्रीम फियर में होता है उसके बाद यहाँ पे एक पंप देखने मिलता है। तो आई होप इस चीज़ के बारे में आपको समझ में आया होगा। तो कौन से कौन से कॉइन्स में आपको एंट्री लेनी है, हम बिटकॉइन डोमिनेंस को देखेंगे, उसके बाद जो भी कॉइन्स मुझे अच्छे लगेंगे जिसमें अच्छा पोटेंशियल होगा उन कॉइन्स में मैं आपको एंट्रीज बता दूंगा, राइट। वो सारे चार्ट्स जो है मैं अपने टेलीग्राम चैनल crypto king keyur पे यहाँ पे आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो वहाँ पे एग्जैक्टली उस पॉइंट पे अगर आप एंट्री लगाओगे डेफिनेटली यहाँ पे एक अच्छा खासा बेनिफिट बुक कर सकते हो, राइट। तो दोस्तों आई होप आज के वीडियो में जो भी इंफॉर्मेशन शेयर की आई होप आपको पसंद आया होगा। Buy the dip, I was, किसी ने लिखा है crypto is hope, buy the dip, I was waiting for this moment since December. Patience rewards. अगर आप यहाँ पे होल्ड करना जा-, जानते हो, अगर आप में पेशेंस है तो डेफिनेटली आप यहाँ पे एक अच्छा खासा बेनिफिट बुक कर पाओगे, राइट। तो आई होप आज के वीडियो में जो भी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन की आई होप आपको समझ में आई होंगी। और कोई क्वेश्चन है definitely you can let me know in the comment section below. मेरे ट्विटर पे कनेक्ट कर सकते हो, कोई भी क्वेश्चन है आप वहाँ पे पूछ सकते हो। और अगर आज का वीडियो पसंद आया डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिए, नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और सब्सक्राइब के बाजू में आपको बेल आइकन भी मिल जाता है वो भी प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों इसी के साथ आज का वीडियो खत्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Stay safe, stay healthy, thank you, जय हिंद।